Raipur में छत्तीसगढ़ कैबिनेट की बैठक हुई, जिसमें कई महत्वपूर्ण फैसलों को मंजूरी दी गई है। बैठक में बस्तर, सरगुजा समेत सभी प्राधिकरणों के पुनर्गठन का फैसला लिया गया है। साथ ही उच्च शिक्षा विभाग में उच्च शिक्षा विभाग में गेस्ट लेक्चरर नीति 2024 को मंजूरी दी गई है। इसके अलावा विदेशी शराब को अब छत्तीसगढ़ बेवरेज कॉरपोरेशन के जरिए सरकार खुद खरीदेगी और लाइसेंस सिस्टम खत्म कर दिया गया है। कैबिनेट ने राशन में चना देने के लिए चना खरीदने का भी फैसला किया है। तो ये कुछ बड़े फैसले हैं जो कल लिए गए हैं। Sai Cabinet की तरफ से पांच प्राधिकरणों का पुनर्गठन किया जाएगा।
जो महत्वपूर्ण इस बैठक में निर्णय लिए गए, जो हमारा पूर्व में बस्तर, सरगुजा, मध्य क्षेत्र आदिवासी विकास, अनुसूचित जाति विकास प्राधिकरण, छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण एवं अन्य पिछड़ा वर्ग विकास प्राधिकरण, उसके पुनर्गठन का आज निर्णय लिया गया। इसका उद्देश्य प्राधिकरण की कार्यप्रणाली को प्रभावी और सशक्त बनाना, साथ ही इसके बनने से उन क्षेत्रों में जन सुविधाओं का विस्तार होगा, कामों में गति आएगी।
पुनर्गठन किया जाएगा। गेस्ट लेक्चरर नीति को भी मंजूरी दे दी गई है। इसके अलावा विदेशी शराब खरीदने में जो लाइसेंस है उसको भी अभी फिलहाल जो सरकार है वही अपने लेवल पर ही इसको खरीदेगी। जो लाइसेंस सिस्टम था उसको खत्म कर दिया गया है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण फैसले कल की बैठक में लिए गए हैं छत्तीसगढ़ सरकार की तरफ से।
बिल्कुल, तो बस्तर, सरगुजा समेत सभी प्राधिकरणों के पुनर्गठन का भी फैसला लिया गया है। उच्च शिक्षा विभाग में गेस्ट लेक्चरर नीति 2024 को मंजूरी दे दी गई है। ज्यादा जानकारी लेंगे राजेश निषाद, हमारे संवाददाता इस वक्त सीधे Raipur से जुड़ गए हैं। राजेश, बीते दिन कैबिनेट बैठक में क्या महत्वपूर्ण फैसले लिए गए और वो कितने जरूरी थे लेने, समझाइएगा।
बिल्कुल निश्चित तौर पे देखिए, कल कैबिनेट की बैठक हुई है और ये बैठक करीब सा, साढ़े तीन माह बाद हुई है और इस बैठक में कई महत्वपूर्ण फैसले लिए गए हैं, जिसमें खास दो प्रमुख ऐसे फैसले हैं जो पूर्ववर्ती जो सरकार थी उनके फैसले, जो पूर्ववर्ती सरकार के जो फैसले थे उसमें कुछ बदलाव किया गया है, जिसमें से पांच जो ऐसे विकास प्राधिकरण है, जिसमें चाहे बस्तर विकास प्राधिकरण की बात करें, सरगुजा विकास प्राधिकरण या मध्य जो छत्तीसगढ़ का जो विकास प्राधिकरण है या अनुसूचित जनजाति विभाग का जो प्राधिकरण है। इन ऐसे ही पांच ऐसे प्राधिकरण हैं जिसका पुनर्गठन करने का मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय की कैबिनेट ने फैसला किया है और इसकी कमान सीधे तौर पे मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय संभालेंगे। पहले चूंकि ये होता था कि इस प्राधिकरण में जो स्थानीय जो विधायक रहते थे या क्षेत्र के जो विधायक रहते थे उन्हें इस प्राधिकरण का अध्यक्ष बना दिया जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। हालांकि इसमें उन क्षेत्रीय विधायकों में से किसी एक को उपाध्यक्ष बनाया जाएगा और बाकी जो विधायक रहेंगे उनको सदस्य बनाया जाएगा। साथ साथ इसमें जो मुख्यमंत्री के जो सचिव हैं या विशेष सचिव हैं उन्हें भी इसका सचिव या सदस्य जो है वो बनाया जाएगा। क्योंकि देखिए लगातार इस इन इन क्षेत्रों पे ये जो प्राधिकरण है वहां को लेकर के बदलाव की चर्चा हो रही थी, पुनर्गठन की चर्चा हो रही थी।
जी
अब मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय की कैबिनेट ने इसमें एक बड़ा बदलाव किया है। साथ साथ जो दूसरा जो एक महत्वपूर्ण जो बदलाव देखने को मिला है वो शराब को लेकर के है। क्योंकि पहले ये हुआ करता था कि जो कंपनियां थी, निजी कंपनियां, उनके माध्यम से शराब की खरीदी की जा रही थी, जो लाइसेंस जो टेन है उनके माध्यम से, लेकिन अब सरकार ने उसे भी बदल दिया है। अब सरकार सीधे तौर पे शराब खरीदेगी। इसके अलावा उच्च शिक्षा विभाग में भी कई महत्वपूर्ण फैसले लिए गए हैं। साथ साथ मुख्यमंत्री जो स्वनिधि है उसमें भी कई तरह के जो अनुमोदन है उन पे भी फैसला लिया गया है। तो इस तरह के कई महत्वपूर्ण फैसले हैं जो कल की बैठक में लिए गए हैं।
जी
जी।
ठीक है राजेश, बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए। आप बने रहिएगा हमारे साथ। तो कुछ महत्वपूर्ण फैसले Sai Cabinet की तरफ से लिए गए हैं और लोकसभा चुनाव के बाद ये पहली कैबिनेट मीटिंग थी।